जेंडू के फूल की चटनी जेंडू के फूल की चटनी अगर बनाके उसको लिपन किया जाए तो बड़े से बड़ा घाओ भर जाता है और ये रस पीने को दिया जाए और जल्दी भर जाता है तो जब कारगिल युद्दी के समय अपने सेनिकों को जिनको घायन होने की सूचनाएं की सब को हस्पितल के अंदर यही उपयोग में लाया गया और दौध अच्छी परिणा में इस जेंडू के फूल को हमेशा धर में बनाके रखते हैं किसी भी तरह की चोट में अदूध काम करता है यह सबसे बड़ा एंटी सेप्टिक है सबसे बड़ा दुनिया का इससे अच्छा एंटी सेप्टिक पूरी दुनिया में नहीं है और अगर जेंडू के फूल की चट्पी बनाएं और इसमें थोड़ा खोरपड का रस मिलाएं तो दिल्कुल सोने में सुहादी जैसा थाम करते हैं बहुती अद्बुत कॉंबिनेशन है जेंडू के फूल की चट्पी और खोरपड का रस मिक्स करके खराप से खराप भाव पर लगा दीजे पूरा शरीर सर गया हो ऐसे लोगों को लगा दीजे मैंने इसका उपयोग किया है